ओम शान्ति शब्द तो पका हो गया ना क्योंको ओम शान्ति शब्द जो है ना ये एक महा मंत्र का काम करता है कि मंत्र क्यों लिया जैता है कोई भी समस्या होती है उसको मिटाने के लिए मंत्र होता है तो ये ओम शान्ति शब्द जो है ये अर्थ से अगर आप सोचेंगे तो ये महा मंत्र है क्योंको ओम शान्ति का अर्थ तो आपने सुनाई है कि मैं शान्त स्वरू पात्मा आपको अन्भा हो है कि जैसी सिमर्थी होती है ना वैसे हमारी इस्थती होती मानो कोई दुख की समर्थी आपके मन में है तो आपकी स्थती क्या हो जाती है किसी भी अच्छे अस्थान पर बैठे हुए भी अगर मन की समर्थी उल्टी सुल्टी हो गई मानो तो इस्थती कितनी बदल जाती है तो ओम शान्ती का अर्थ जो है मैं शान्त स्वरूप आत्मा हुए हमारा पिता परमात्मा उसको क्या कहते है शान्ती का सागर शान्त सरूप नहीं कहते है, शान्ती का सागर कहते है और हम आए कहां से है आत्माई वैसे साधारन रूप में भी कहते है कि ये तो मुसाफर खाना है दो दिन के लिए आई है, मेमान है, चले जाएंगे अगर ये मुसाफर खाना है, तो कोई ठिकाना तो होगा जहां से आए है तो वो ठिकाना हमारा शान्ती दाम हम भी शान्त सरूप, हमारा पिता शान्ती का सागर तो ओम शान्ती अगर आप अर्थ से याद करेंगे ना तो टेंशन फ्री हो जाए झाले करेंगे